कि अज़ा खबरों के लिए सब्सक्राइबें के साथ बैल आइकन को दवाईए और विसारा टाइम की सारी नोटुची किसन पाईए कि इसी हरिश्चंदर शुनाक उत्तर महाविध्याले में उपाद्यच इसी हरिश्चंदर शुनाक उत्तर महाविध्याले के उपाद्यच पटपर श्रीश्यम सिर्वास्तो जी ने विज़े पराप्त की इसी हरिश्चंदर शुनाक उत्तर महाविध्याले में महामंत्री पटपर श्री अमन सिर्वास्तो जी ने विज़े पराप्त की पुस्तकाले मंत्री पर श्री आशीश यादो जी ने विज़े पराप्त की और उसके मिर्जापुर के जीडी बिनानी कालेज में अध्यक पटपर श्री धर्मेंद कुमार मोरिया जी ने विज़े पराप्त की उपाज़ाट पर श्री अरविंद यादो जी ने विजब प्राप्त की और महामत्य प्र पर श्री विरेंद पाल जी विज़ाई रहे मउके DCSKPG College के अध्याट पर श्री सूरज सिंग गोलू जी ने विजब प्राप्त की उपाध्यत पत्पर श्री अख्लेश भार्ती जी ने विजय प्राप्त की काले मंत्री पत्पर श्री फैयाज अहमद जी ने विजय प्राप्त की कला संकाय पर श्री आमिर हमजा जी ने विजय प्राप्त की राजकी महाविद्याले ओबरा सोनभध में अदधपतपर्शी शतीष यादो जी ने विजय परौप की और वह ही महामंंत्री पतपर्श्री हर्जो 시청 सिंग मोगा उन्होंने विजय परौप की और इसी डिग्री कालेज में पुस्तकाले मंत्री पर स्री मुकेश जैस्वाल जी ने विज़े पराप्त किये इसी के साथ साथ आजमगर के भी चार महाविद्यालों पर चुना हुए और चारो पाथ महाविद्धालों पर समाजवादी च्छा सबा के अध्यक पक का फाइनल अध्यक जीता D.E.A. कालेज के श्री अमर भादूर जी गांदी सताब्दी महाविद्धाले के श्री अफ्षेग जी श्री दुर्गाज पीजी काले चितिश्योर आजमगर के श्री विकाश यादो जी और सिवा जी पीजी काले तरही पर स्री चंद जी भारी मतों से चुनाओ जीते हैं सिवली शिवली नेशनल काले जाजमगर में अध्यतपत पर स्री अब्दुल रह्मान जी विजय पराप्त किये हैं और विदी संकाय पर स्री मुस्तकीम कामरान जी ने विजय पराप्त की है इस तरह थे पूरे उत्तर पदेश में लगबग 11 गासी विद्धय पीट विशिद्धाले को मिलाकर 11 महाविद्ध्धालियों में भी चुना हुए जहाँ पर एक अगर एक महाविद्याले छोड़ दिया जाए उसको छोड़कर लगबग सभी महाविद्याले और कासी विद्या पीट को मिलाकर सब पर अधर्णी राष्टिय जजी के दिशाने ज़से और उनके आधर्ष पर चलकर सभाजवादी च्छासवा ने विजय परात उत्तरपदेश के साथ साथ डेली इनुष्ची के कुछ कालेज के भी हमारे पास पडातकारी मौजूद है जहां करोरी मलक कालेज से स्री अखलेश यादओ जी ने अधर्दपत पर विजय परात की है इसी कालेज पर श्री अंसूल यादु जी ने वैस परसीन पत्पर विज़ए प्राप्प की है हांसराज कालेज में स्री राहुल जी जनलन सेकेट्री पर विज़ए हुए है राउल जी है श्री श्री अमित जी सेंटरल काउंसलर मनोनीत हुए है सत्रिती कालेज में इस तरह से बलिया बलिया के जो बलिया से विशाल जो जी और उसी कालेज से महामती पत्पर भी और मुगल सराय में भी उपादेट पत्पर विशाल जी विजय हुए है इनके लिए जो जाताली बनाकर आप वंदर स्वाकत अबनेंदन करें जहां एक तरफ भाती जनता पार्टी की सरकार ने उत्तर परदेश के कई विशुद जालों में छासंग के चुनाओ बंद कराए और बहुत सारे महामती जालों पर भी चुनाओ बंद कराए है जहां आदर्णी राष्टी अद्धा जी के दिसान्यूदेशन पर गोर्यप और विशुद जाले में पिछली बार तिथी घोसित होने के बावजूद भी एक दलित परिवार से आने वाली बेटी का जब नामानकन हो गया उसके बाद भाती जनता पार्टी की सरकार ने और इस पर पर पद्बन लगा दिया गया आगरा विशुद जाले में भी पद्बन लगाया गया मेरत में भी लगाया गया और बहुत सारे कालेज जहां पर छासंग के चुनाओं होते थे शुदात नगर के भी कई कालेज है बहुत सारे कालेजों पर जहां चुनाओं होते थे उन पर चुनाओ पर पद्बन लगा दिया गया और इस होसे पर मैं आधर्णी स्री माता पसाद पांडेजी से अनूत करूंगा कि अपने आसिस वर्चनों से हम लोगो कुने माधे प्रमादनिये राष्टे अदेग जी मंजपर विराजमान समाजवादी पार्टी के नेतागर्द यहां बुजई होकर आए छाज संग के पताधिकारीगर्ण और उपस्थित नौजवान साथियों सबसे पहले मैं जो बुजई होकर आए हैं उनको बधाई देना चाहता है बधाई के साथ ही उनकी जिम्मेदारियां और बढ़ी हैं आज देश जिस तरफ जा रहा है और जिस प्रस्तितियों में हमारे देश को एक ऐसे रास्ते पले जा रहा है जहां लोकतंत्र अपने आप स्वाप्त हो जाएगा इसलिए नोजवानों आपकी ये जिम्मेदारी है क्योंकि नोजवान ही करांती का बाहक होता है दुनिया में जब कभी करांत हुई है और परिवर्तन की धारा चली है तो उसमें सबसे ज़्यादा नोजवानों की भागीदारी रही है आज भी आपके जीत के साथ ही ये चुनोती आपके सामने है और आप ही को नहीं सभी नोजवानों के सामने है किसे निजात कैसे मिले है जिस धारा में हिट्टर साही के रूप में जिस तरह से इस सरकार को जिस तरह से सरकार अपने नीतियों को अपने बिचारों को लोगों को उपर लादने का प्रियास कर रही है अगर उसका मुहतोर जबाब हम आप नहीं दे सके तो लोगतंत्र समाप्त हो जागा इसलिए नोजवानों मैं आप सब को बढ़ाई देता हूं जीते हुए लोगों को और आपको ये भी आपको ये याद दिलाता हूं कि अब जीतने के बाद आपकी जिम्मेदारी बढ़ी है जहां अपने बिद्यातियों के समस्याओं को लेकर आप लड़ेंगे उहीं आपको देश और समाज के समस्याओं को लेकर भी लड़ना है मैं फिर एक बार आपको जीते हुए लोगों को हार्दिक बढ़ाई देता हूं और उनका अभिनंदन और स्वागत भी करता हूं कि वो जिन परिस्थितियों में जिस तरह से सरकार काम कर रही है उसका मुकाबला करते हुए जीत के आए इसलिए इस पर और और बधाई और आपका स्वागत रभी नम्दा मैं अब काशी विद्यापीट के जो अधच सी संदीप यादो जी है उनसे नेदन करता हूं मत पराएं आदनी राष्टी अधच जी हम ये जानकारी देना चाहते हैं कि जब चुनाओ था तो संदीप बुरी तरह बीमार थे जब चुनाओ की घोशणा हुए तो संदीप यादो हास्पिटल में एडमिट थे इनके सीने में इंफ्रेक्शन था और बुरी तरह बीमार थे लेकिन बड़ी हमत के साथ समाजवाजी च्छासवा के पदातकारियों ने और इनके तमाम साथियों ने मिलकर इने चुनाओ ल समाजवाजी च्छासवाने मां पर्चम नराया आदरनी सुच संदीप यादो जी पहले दन्यवाद देना चाहता हूँ राश्टी अद्येच, श्री अकिलेश यादों का, जो हम जैसे के नेता, गरीबे नौजवानों, किसानों, दलितों, सोसितों, वंजदों के नेता हैं, हम जैसे सधार्य परीवार के, रोड, चाह संग के अद्येच को एक मंच प्रदान करने का काम किया, मैं उनको एक बार फिर से धन्यवाद देना चाहता हूँ और यहां मंच पर उपस्तित सभी नेतागड को मैं हार दिक अभी नंदन स्वागत बंदन करता हूँ और कासी से आए मादमा गांधी कासी पित्या पीट के नौजवान जो हमें चुनाओ जितानें जिनकी मादपूर भूमिका रही जो मेरे लिए संगर्स किये जिनकी वज़े से आज मैं अद्यश हो पाया मैं उनको एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद हार दिक स्वागत अभी नंदन करता हूँ राश्टियद्य जी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस समय चासंग का चुना हो रहा था हम लोग के नमांकन में जुलूस निकला था उस समय जो एबी वीपी के लोग थे प्रसासन के दौरा हम लोग के उपर हमला किया गया जैसा कि अभी कुछ देर पहले वीडियो चल ला था आप सभी लोग देखे होंगे मैराश्टियद्य जी आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे उपर जिस जिप पे हम समार्थ है उस पे हमला किया गया हमारे लोगों ने हमें बचा के निकाला वहां से और हमारे तमाम साथियों को मारा गया प्रसासन वा मुख दर्शक बनी रही देखती रही उनका साथ देती रही और उसके बावजूद हमारे साथियों के उपर मुगद में लाद दिये गए उन्हें परसान किया गया कि वो campus ना पहे campus शोड़ते जिसमें मुख रूप से हमारे राहुल सोनकर पुर्मामंत्री का चुना लड़ चुके हैं अनिम यादो जी पुर्मामंत्री अभिसेग मिस्रा आड़ी जी छासवा जिलाद्यच अतुल सिंग रतंदीप सिंग सुनिल सिंग कट्टा नुरागया दो निसुव आदो अनिस स्वंकर जी जिनका बहुत बहुत धन्यवाद और जिनने मुझे मुझे मंच प्रदान करने का क चुना हो रहा है मात्मा गंधी कासी विद्यापीट जब वहां से आ रहा था तो वहां के नौजवान कहें कि राष्टी अद्द्ध जी को आप विद्धापीट बुलाने का काम करिए हम उनको सुनना चाहते हैं हम उन्हें देखना चाहते हैं और मैं आप से नुरोत करता कि आप समय दीजिए कासी विद्यापीट को छा संग के लिए अपने बहुमूल किमती समय से एक दिन का समय देदीजिए जो हम लोग बनारस ही नहीं पुरवान चली नहीं पूरे देश में समाजवाद को भलाने का काम करेंगे और आश्टी अद्ध जी मैं कहना चाहता कि सम्मान की बात आएगी आपके सम्मान की बात आएगी मैं सबसे पहले लड़ने का काम करूंगा और आप सकता वही तो अपनी खून भी बहाद दूंगा राश्टी अद्ध जी आप से नहीं वे धन है कि हमारे बिद्ध्य पिट के बहुत साथी आए हैं दो-दो मिनिट का अगर समझ दे दे आप तो मिलना चाहते हैं बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत धन्यवाद समाजवादी पार्टी की परंपुरा जहां गरीब परिवार से निकल कर नौजवानों को रावनीत में मुक धारा में लाने की रही है उसमें एक और कड़ी में हरिश्चा निश्णाकोतर महाविद्याली के अध्यच स्री मागेश्वर पसाच चौरशिया को मैं आवाज देना चाहता हूँ आएं और अपने उद्वोजन से नोजवानों को समंधूत करें बहुत-बहुत धन्यवाद संचालक मौदे जी सर्व प्रथम मैं आप अरुपस्थेत आधरलिय युवा हिर्देर स्रम्राट मांडे राश्ट्री अद्यच स्रिय अखलेग स्यादों जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मुझ जैसे गरीब परिवार के बेटे को राजनीती में कदम रखने का सबसे बड़ा सहयोग प्रादान किया और आज इस एताहसिक मंच पर खाड़े होकर बोलने का भी हमें सौबागे प्रादान किया उसके साथ मैं धन्यवाद देता हूँ यहाँ पर उपस्तेत समाजवादी पार्टी के समस्त्र पतादिकारियों को समस्त्र कार्यकरता गलों को और सबसे बड़ा धन्यवाद दूंगा अपने बड़े भाईया जो कि हमारे बनारेस के आन बांशान भी कहलाते हैं और बनारेस के उवाद के रिदे सम्राट श्रीयवनिस यादो विक्की जी जो कि वर्तमान में पार्षद भी है समाजवादी पार्टी के और धन्यवाद दूंगा अपने बड़े भाईया श्रीशती स्यादो जी का जो कि समाजवादी पार्टी छात्रसभा के महानगर अध्यत जी है अगर मैं यहाँ पर छात्रसंग का पदा दिकारी बनकर आपके बीश पे खड़ा हूँ तो सबसे बड़ा योगदान हमारे भाई हमारे भाईया लोगों का है और भी हमारे भाई है जिनका मैं नाम इस मंच पर लेना चाहता हूँ जिनोंने मुझे जिताने के लिए दिन रात एक किया सबसे पहला नाम लूँगा अभिशेख यादो कनया जी का मैं दिलथे आप धनेवाद देता हूँ धनेवाद जै निजै समाजवाद छात रेक्ता जिन्दाबाद समाजवादी परटी जिन्दाबाद अगलेश यादो जिन्दाबाद बहुत बहुत धन्यवाद बस एक जीडी बिनानी पीजी कालेज मिर्जापुर एक बहुत ही साधान परिवार से आने वाला नौजवान मैं आवाज दूँगा श्री धर्मेंद कुमार मोर्याजी को वो आए और बहुत चंद समध अपनी बात अके धर्मेंद कुमार मोर्याजी जली आईए इस सभागार में उपस्तित सभीजनों नौजवान साती और मानिय राष्टी अधजी और सभीज मंच पे उपस्तित अतितीगड के चड़ों में साधर कोटी कोटी प्रणाम मैं छात्र संग अध्यक्ष धर्मेंद्र मोर्या जीडी बिन्दैनी पीजी कॉलेज मिर्जापूर से बीए फस्टियर का इस्टेटिंट हूँ और बता देना चाहता हूँ मैं की मेरे चुनाओं में बहुत से अत्याचार किये गए मैं एक गरीब परिवार से था जो कुमिझे जब मैं चुनाओं लईने आया तो मुझे किसी ने अनुमती नहीं दी जो विपक्ष के लोग थे वो बोले तुम चुनाओं मल लड़ो मेरे घर जाकर मेरे परिवार वालों से बोले कि इसको चुनाओं मल लड़ाईए जितना पैसा हो ले लिजी हमसे लेकिन मेरा भी मनता नहीं मैं भी आऊंगा समाज में मैं भी सबका समाज सेवा करूंगा यहां तक कि मेरे घर में मेडिकल इस्टोर चलता था लाल गंज में उसको उन लोगों ने अपना रिस्ता जोड़ के उसको बंद करा दिया गया चुनाओ को लगने के वज़े से कि इनलों का पेट में लात मार देंगे रोजी रोटी छिल लेंगे लेकिर फिर भी मैंने वहां से हार नहीं मानी मैंने फिर भी चुनाओ लड़ा और बहुत इस्ता चार किये गए मेरे चासवा के जिला अधच अवे भईया भी जी बहुत साथ दिये और पूर अधच प्रजेंट में जो बैटे हुए हैं दीपक मौर्या जी जे मंगल जी सब लोगों का साथ था बहुत चीज बता देना हुए जी इस प्रेजेंट में जो हमारी सरकार चल रही है भाजपा कहतो रहे हैं भाजपासर का सरकार है यह तो सालल लगता है कि ढूंगियों का सरकार है बोलते हैं, बोलना है कि बहु बेटी सुरची थे हैं, बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ, कैसे बेटी बेची पढ़ रही हैं, बच रही हैं, जहाँ देखो वहाँ बलतकार, बलतकार तो बाबा लोग ही कर रहे हैं, हम लोगों को लगता है कि अभी बहु बेटियों का ही बल प्रदार मंत्री जी आप लोगा के खाते में 15-15 लाख रुपए डलवा देंगे हमने भी सोचा चलिए गरीब घर का हूँ खाता खुलवा लेता हूँ कहीं से 15 लाख रुपए आ जाएंगे कहीं रोजी रोटी कर लूँगा वो भी नहीं आ एक रुपए जब खाता चेक करवा एक रुपए नहीं आया हमके फालतू में सब चला गया भाई या उसके बाद का हुआ जब फिर काता होता भी ने खुला और अपने तो बोलते हैं कि मैं घरीब घर से था चाय बेटे बटे प्रदान मंत्री बन गया बताएं हम लोग किसान के बच्चे हैं तो क्या हम लोग इस देश में हम लोग का हक नहीं आने का गरिबों का आवाज सुनने का हमारे पिछले भाई लोग का आवाज उठाने का हमारे पिछले भाई लोग इसी तरह दबते रहेंगे बताएं ऐसे बोलते हैं ऐसी सरकार है तो सब लोगों से चात्र भाईयों से निवेदन है कि 2022 में अपनी सरकार बननी चाहिए हम लोगे मच्छात रेखता हम इतनी उबाले खुन है कि जहां चाहेंगे उतर जाएंगे खुन की नदिया बहा देंगे जब दो पहाडों के बीच से नदी निकलती है ना किसी से नहीं पूछती है कि सागर कितनी दूर है क्याते हैं ना राटी अद्धा जी आप सबको बहुत धन्यवाद आपके चोड़े में कोटी कोटी प्रणाम चात अधच धर्मेंद्र मौर्या आप सब अपना आसिरवाद जरूर बनाईएगा च्छोटे भाई गुबर बहुत बहुत धन्यवाद अद्धा जी हम आपको समाजवादी पार्टी वादरनी अखलेश यदो जी की तरफ से पूरा आपको विश्वाद जिलाना चाहते हैं कि समाजवादी पार्टी उन्हीं की लड़ाई लरती आई है जो गरीब दबे कुछले लोग है और आपके का है भूँत बहुत धन्यवाद सबसे पहले मैं मंज़पर उपस्तीत राष्टी अध्यश महादय को प्रढा dest करता हूं तद उप्रांत मंचपर उपस्तीत समस्त नेतागण वह हमारे अभिवावक स्वरूप इस सभागार में उपस्तीत समस्त जनों को प्रडाम करता हूँ सबसे पहले मैं आपको बता दूँ राश्टी अद्रश महोदे मैं विश्व की पुरातन नगरी गंगा के किनारे बसे एक सांस्कृतिक सब्यता के शेडी में प्रतम स्रेडी में आने वाले वनारस के स्री अरिश्चन दिस्तनात को तर महाविद्याले से मामंत्री पत का त्रत्यासीता अराज आपके बीच में पदाधिकारी बनके उबस्तीतू वहाँ पे आपको बता देता हूँ राश्यद्य जी कि कायस्तों की संच्या 90 है और 90 कायस्तों में पूरे महाविद्याले में 1730 मत पढ़े थे जिसमें से 1115 मत पाने का कारे मैंने किया था मैं सबसे पहले यहां उपस्तीत हमारे जो विवानक पहोदे हैं उनको साधुवात करना चाहता हूँ क्योंकि बनारस की धर्ती से चलके लगनाव की धर्ती नवावों के साहर में आके आपके समख चुपस्तीत हो करके आप से प्रेना ले करके वो बढ़ने का कारे करते हैं और आपका मैं बहुत-बहुत साधुवात करता हूँ कि जितने साथी मेरे यहां आयते आपने सब को बढ़ाने का कारे किया और यहां बुलाने का कारे किया सबसे पहले मानगर के अध्यच स्री सती शादय जी यहाँ पस्तीत है उसके पश्चाप हमारे बड़े भाई स्री अमनाश शादय विक्की जी सबसे पहले यहाँ पस्तीत पुरमानगर अध्यच पे स्री पदीप जस्वाल जी यहाँ पस्तीत है हमारे बनारिस की दर्ती से रा कि किस किस का मैं नाम लूँ किस किस का जाओ बूल और किस किस का मैं नाम लूँ किस किस का जाओ बूल यहां उपर सभी है नेता जी की बगिया के फूल आपसे बता देता हूं अधर जी कि हमारे महाविद्याले से ही देश के दूती प्रदायन मंत्री स्री लाल बादुर सात्र जी पनके निकल करके होए हम उस महा भी ज्यले हरिकल करके हैं और यह मच मुझे मिला है तो इस मच में आपको बताता हूं कि आते हैं लगों बसी क cricket चुह हम लोग लाने का करेंगे और विश्वकारिया को लिए बहुत बहुत दन्माद आपका ऊर्फ लेוצदर आपके इजिए निर्दे से इस बार हम लोग हरिष्ट महावीध्याले में अलेकोर कर अपर बिश्भी द्याले में आएंगे पाखंड रूपी जो कारे फैला हुए है हमारे सब्यता के साथ खेल रहा है उस सब्यता को दूर करने कार अगर कुछ कर सकता है उस सब्यता को बनाय रखने कार कोई कर सकता है तो सिर्फ सर्माज़री पाटी कर सकती है और कोई नहीं कर सकता भया मैं जादा समय तो नहीं हुए इसलिए ज्यादा समय नहीं लोते हुए बस आप से मिनमनी में जन करने आया हूँ कि हमारा महाभी द्याले दच्छरी विदान सभा में पड़ता है गंगा की कसम यह मुना की कसम यह ताना बाना बदलेगा कुछ तुम बदलो कुछ हम बदले यह बात पावालो का जमाना बदलेगा यह बात पावालो का जमाना बदलेगा बहुत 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 धन्यवाद युद्ध में जीत के आने के लिए काफी है आप अकेले ही जमाने के लिए काफी है और आपकी हकीकत को ख्वाप समझने वाले आप उनकी नेंद उडाने के लिए काफी है मैं आवाद देना चाहरा हूं समाधवादी पार्टी के राश्टिय जजज अधरनी श्रिकलेश यादो जी की जिनके आशिर वस्तनों से आप सबको आशिरवाद मिले और दिशाने से संबले वीडियो बंद करा देना वीडियो पीछे अला बंद कर देना हमारे साथ मंच पर विधान सबागे पूर्व अधेक्ष आदनी मातबसार पांडे जी पार्टी के वरिष नेता आदनी एहमद संजी पार्टी के राश्टे महा सचिव इंदिजी सरोज जी पार्टी के प्रदेश अधेक्ष नरेश उत्तम जी आदनी बर्णाम यादब जी और समाजवादी पार्टी के सभी वरिष नेता पतकार साथियो आज खुशी का दिन है के बड़ी संख्या में नौजबान इस लोईया सवागार में उपस्ते थें और साथी साथ ये बड़ी मेहनत करकर के जो च्छास संख के पदादिकारी जीते हैं मैं इन सभी नौजबानों को बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ साथी साथ जिन साथियों ने सहेव करकर के इनकी मदद की है एक एक नौजबान को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ इस सभागार में बड़ी संख्या में नौजबान है अभी कुस दिन पहले में इसी सभागार में बैठा था मंच पे हम लोग इसी तरह बैठे हुए थे और मैंने एक बात नौजबानों से पूछी उस समय सभागार में जितने लोग थे उनसे पूछा मैंने पूछा कि ये बताओ सबसे ब्रेकिंग नीउस कौन सी चल लई है सभागार में जितने लोग बैठे थे उस दिन उन्होंने कहा कि हमारी जो ब्रेकिंग नीउस चल लई है जो मुझे दिखाई दे रहा है मुबाइल पर वो है चश्मा और मंच पे जो हम लोग बैठे थे हमारे अलावा कोई नहीं जानता था याद होगा और ये इस बात को मैं प्रेस के साथ मिसले का हूँ राजिन चौजी जी भी उस समय मौदू थे हमारे साथ तो ये नौजवान नए नौजवान हैं ये चीज़ों को समझते हैं आज के समय के हिसाब से जो चीज़ें चल नहीं उनको पकड लेते हैं मुझे उम्मीद है कि जिस तरीके से वो नौजवान मौरिया अपनी बात रख रहा था जिस भावना से वो कह रहा था जो बातें वो कह रहा था यहां सबागार में जितने नौजवान बैठे हैं मैं समस्ता हूँ उस मौर्या नौजमान से अपनी भावना को जोड़ते होंगे वो नौजमान जो चुनाव लड़ना चाहता था मुझे नहीं पता था कि उसकी मेडिकल की स्टोर की दुकान है और जिसकी सरकार है वही रोक रहा होगा जो सरकार में बैठे हैं वही रोक रहे होंगे उस नौजमान ने पूरी घटना नहीं बताई दूसरे ने बना रसके जिस समय चुनाव हो रहा था हो ये नामंकन करने के बाद अबने जलूस को लेकर के जा रहे थे भारती जन्ता पार्टी के लोगों ने इनी नौजमानों को गेरा पूरा वीडियो जानते हैं वीडियो देखा होगा लोगों ने लोगों के साथ इन नौजमानों के साथ अन्याय किया तोड़ फोड़ की सड़क पर जो अन्याय कर सकते थे वो किया मार पीट की लेकिन मुझे खुशी है इस बात की कि नौज़मानों ने कोई चीज अपने हाथ में नहीं ली अगर कोई चीज करके दिखाया तो वो जीत करकर लेकर काया है मैं उन नौज़मानों को बढ़ाई देता हूँ वो वीडियो एवलेवल है वो वीडियो एविलेवल है वहां के जो आई पिए सदिकारी हैं पुलिस कप्तान से मेरी बात हुई मैंने कहा कि इन नौजमानों को घेर करके मारा है इनकी गाड़ी तोड़ दी बताओ किसी के खिलाफ कारवाई हुई हो तो बता दूआ मैंने फौन किया मैंने फौन किया मैंने कहा कि ये जो वीडियो देख लो वीडियो में सब कुछ दिखाई दे रहा है किसने अन्याय किया है किसने पुलिस के एक समिंस्पेक्टर को पीटा एसो को पीटा उन्हीं लोगों ने बताओ बनारस के लोगो वो ऐसो पीटे गए थे के नहीं पीटे गए थे वो घायल हो गए थे लेकिन सरकार क्या कर रही है वहां के पुलिस कप्तान क्या कर रहे है उन्होंने भरुसा दिलाया थे कि हम इन बच्चों को नयाए दिलाएंगे लेकिन नयाए नहीं दिलाया इन पे इन तमाम गंबी धाराएं लगा दी है अरे अभी तो कह रहे थे कि हम खून बादेंगे और तो मुगदमें से डर गए ये समाजवादी लोग है मुगदमों से नहीं डरते है और फिर जब मुख्यमंत्री अपनी धाराएं वापस ले ले रहे हो तो तुम्हारी धाराएं तो सरकार बनने के बाद सब साफ हो जाएंगे और फिर आपका तो आपका तो विशेश स्वागत होना चीए आपका तो विशेश स्वागत इसलिए होना चीए जहां सबसे पुराने शेर से आप आएं है वो शहर वार्णासी लेकिन मैं कहूंगा आप क्यूटो से आए हैं और मैं नौजमानों आपको कहना चाहता हूं इन पतादिकारियों को पासपोर्ट बनवा के रखना जब समाजवादी सरकार बनेगी तो यही चाहत सेंके नौजमानों को मैं क्यूटो दिखाने का काम करूँगा कम चेकम यह देखे तो सही के क्यूटो कौन सा शहर है कौन सा सपना दिखाया गया था कितना बड़ा सपना दिखाया और सड़क पे कौन घूम रहा है बनारस में नौजमान सातियों मैं बढ़ाई देना चाहता हूँ आपको मैं बढ़ाई देना चाहता हूँ आपको और आप क्योंकि नई पीड़ी के लोग हैं नई उम्र के लोग हैं ज़्यादा ओर्जा है इस ओर्जा को बचा के रखना क्योंकि सभी समय पर उर्जा का इस्तेमाल होना चाहिए और इसने भी जरूरी है क्योंकि समाज को भी आप दिशा दिखा सकते हो और देश की राजनीत को जब कभी भी जरूरत पड़ी होगी इन नौजवानों ने अपनी भूमिका निभाई है इस देश को दिशा देने के लिए समाज को दिशा देने के लिए और राजनीत को नई दिशा देने के लिए आपकी जरूरत पड़ेगी मैं आप सबसे रिवेजन कर रहा हूँ कि जब संगर्स का रास्ता अपना है आपने समाजवादियों के साथ तो समाजवादी लोग कैसा देश या समाज बनाना चाहते हैं हम लोग समाज को जोड़ना चाहते हैं और जिन से आपका मुकाबला है वो समाज को तोड़ना चाहते हैं हम समाजवादी लोग सम्विधान बचाना चाहते हैं वो सम्विधान को कुछ समस्ते नहीं है वो सम्विधान की परवा नहीं करते हैं हम समाजवादी लोग भेदवाब को मिटाना चाहते हैं ये बीजेपी के लोग भेदवाब रख करके उससे लाब उठाना चाहते हैं बताओ यहां कोई ऐसा हमारा साथी बैठा जिसके घर में पूजा ना होती हो बताओ कोई साथी ऐसा हो है कोई ऐसा तो बताओ हमें हमारे घर में तो है इसलिए हम ये कहना चाहते हैं आपको ये जितना दिखाई दे रहा है जितना दिखावा है ये हमें और आपको ध्यान हटाने के लिए काम कर रहे हैं हमें आपको भटगाना चाहते हैं अगर हमको रोजगार के लिए पूछें तो बताओ नौजवानों आपको NPR चाहिए की रोजगार चाहिए सवाल ये है बताओ हम तो हैं यहां के नागरिक हम सब नागरिक हैं यहां के कोई भारती जनता पार्टी का नहीं तैय कर सकता है कि हम नागरिक हैं कि नहीं हैं और अगर जरुवत पड़ी तो हमारे पुराने लोगों ने हमें सिखाया है राजपिता महत्मा गांदी जब अफरीका में थे उन्होंने जो पहला आंदोलन किया था कुछ कार्ड उठा करके जला दिये थे उन्होंने जरुवत पड़ी तो नहां हम फॉर्म भरेंगे हमसे फॉर्म कैसे भरवा लोगे अगर जरुवत पड़ी तो पहला मैं हूंगा जो कोई फॉर्म नहीं भरेगा अगर आप साथ दोगे के नहीं दोगे सबाली है हम नहीं भरते एंपियार क्या खरेंगे आप बताओ भरोगे आप और नहीं भरोगे तो हम और आप सम निकाल दी जाओगे हम तो नहीं भरेंगे हम तो नहीं भरेंगे बताओ भरोगे आप इसलिए जितने भी भारत के लोग है पहले भारत बचाओ और इन लोगों से बचाओ जो संबिदान की धज्यां उड़ा रहे हैं क्योंकि इनके पास नौकरी नहीं है आप बात समझे नहीं आप चीज को नहीं समझ पाए यह अन्या इसलिए हो रहा है क्योंकि इस प्रदेश के मुख्यमंतरी अपनी कुर्सी बचाना चाहते हैं यह जो अन्या दिखाई दे रहा है जो लोग मारे गए हैं पुलिस की गोली से उसका अगर कोई जिम्मेदार है तो भारती जन्ता पार्टी की सरकार और मुख्यमंतरी खुद जिम्मेदार है और यह बात समझो इसलिए जिम्मेदार है क्योंकि वो जानते हैं कि दोसो बिधाईक उनके खिलाफ सदन में बैठ गए थे बताओ दोसो बिधाईक बैठे थे कि नहीं बैठे थे और कभी बिधाईकों का मंट ठोलना तीन सो से ज़्यादा बिधाईक उनसे नाराज हैं यह अपनी कुर्सी बचाने के लिए अन्याय कर रहे हैं वो जानते हैं कि अगले छे महीना कोई कुछ नहीं पूछेगा और अगर छे महीना नहीं पूछेगा कोई तो ऐसी हट करके बैठ जाएंगे वो कि अगले डेड़ साल कोई नहीं हटा पाएगा यह जो अन्याय हुआ है भारती जन्ता पार्टी के मुख्मंती अपनी कुर्सी बचाने के लिए अन्याय कर रहे हैं मैंने उस दिन भी कहा और आज भी कहता हूँ क्या ऐसा देश है हमारा अगर हम पोस्माटम रिबोर्ट मांगना चाहें तो पोस्माटम रिबोर्ट नहीं मिलेगी अगर इस परिबाद के सदस जानना चाहें कि किसकी गोली से जान गई है वो सचाई नहीं पहुँशकती हम सचाई नहीं जानेंगे आखिर कोन है जो ये बातें च्छपा रहा है कोन लोग हैं जो घवरा रहे हैं जन्ता से कि जन्ता के बीच में सचाई चली गई तो सच्चाई जाने के बाद जब जनता को मौका मिलेगा तो इनके से हिसाब किताब करेगी बताओ रोजगार कहा है बताएं कोई हमें कोई इनसे सवाल नप पुछे की इंवेस्टमेंट आया है के नहीं आया है बताओ छे मीने कोई इंवेस्टमेंट पुछेगा इंसे उत अपदेश में कोई इंवेस्टमेंट नहीं है जीरो इंवेस्टमेंट काखाने लगाएंगे नहीं लोग उद्योग लगाएंगे नहीं और क्या हम भूल गए वो बात कि अब वो बात हम भूल गए नोट बंदी पे क्या भरुस्त लाया था देश को बताओ आप कहा कि नोट बंदी से भर्ष्टाचार खतम हो जाएगा बताओ पनारस के लोगों कहां खतम होगे भर्ष्टाचार और कहां कारधन आ गया हमारी बैंकें डूब गई बैंकें डूब गई हमारी जिन उद्दोग पति उन्हें कार खाने रहे उद्दोग उन्हें लिया पैसा बैंकों का वो पैसा नहीं देंगे यह सब बाते छिप जाएंगी जो जीस्टी लगा करके कहा कि सरली करन हो जाएगा बैपार पता हो जीस्टी लगने के बाद कौन सा बैपार का सरली करन हो गया इसलिए यह जानते हैं कि अर्थववस्ते की हालत क्या है और कई एक्सपर्ट कह रहे हैं कि हमारे देश की अर्थववस्ता I.C.U. में पहुच गई है I.C.U. में अर्थववस्ता है यह हम नहीं कह रहे हैं और सास्त्री कह रहे हैं हम तो कहेंगे कि I.C.U. के बाद भी एक और नई I.C.U. बन गई है वहां पहुंच गई है यह लोग अर्थववस्ता हों पहुचादी है अब तो अस्वताल में I.C.U. से वी उपर एक और I.C.U. होती है तो अर्थववस्ता वहां पहुचा दी है वहां पहुचके अर्थववस्ता और याद रखना कोई जिम्मेदार तो भारती जनता पार्थी हमने नोट बंदी के समय में भी बिना भेदवाब के जो लाइन में खड़े हुए थे उनकी मदद की थी जो लोग उत्तपदेश के गरीब लोग जो लाइन में खड़े थे देश में किसी ने मदद ने की थी उनकी हम समाजवादी लोगों ने उनकी मदद की थी उनके परिवार को लोगों को बुला करके हमने सरकार से पैसे देने की काम किया था ये जो निर्दोस लोगों की जान गई है अगर हमें मदद भी करना पड़ा तो पार्टी की तरफ से इन तमाम परिवारों की मदद करने का काम समाजवादी लोग करेंगे इसलिए BJP की चालों से बचना हमारा आपका लक्ष है BJP को हटाना और देश को नए रास्ते पर ले जाना हम उनका खेल नहीं खेल सकते हम कैसे खेलेंगे उनका खेल और खेलना में नहीं चीए हमको क्योंकि वो हमारा खेल नहीं जानते बताओ वो क्रिकेट खेल लेंगे क्या बताओ क्या फुटबॉल खेल लेंगे क्या वो साइकल चला लेंगे तो फिर हमने अद्देश जी को याद दिलाया हमारे अद्देश जी थे उस सबस्दन के जब हम लोग क्रिकेट खेलते थे हो जब कोई जी जाती थी टीम हम सरकार के लोग और अधिकारी लोग क्रिकट खेलते थे कब को देने आते थे आप बताओ इस सरकार में संबब है क्या इसी लिए वो बैठ करके खेल खेल ले हैं कि हमारी कुर्सी कैसे बच जाए कुर्सी बचाने की खेल खेलने हैं ए बनारस के लोगो तो हमारे आद दूसरी चीज भी चलती है क्या चलता है वो कभी कभी ठंडाई में तो इसलिए हम आप से कहना चाहते हैं ये सरकार कुछ करने वाली नहीं है बताओ जो उनके सबसे बड़े नेता थे उनके लिए कुछ नहीं कर पाए उनकी भी प्रतिमा बताओ कहा खड़ी कर दी अच्छा हुआ कि आफिस नहीं देखा किसी ने और यकीन करो अगर आफिस देख लिया होता तो उत्तब देश के मुख्वंदरी बचते नहीं क्योंकि इतना सुन्दर आफिस बनाया है पी-एमो भी इतना सुन्दर नहीं है ये सच्चाई है और कभी कभी मैं सोसता हूँ कि बताओ कोई धरम किसी कैंसर के मरीज का इलाज कर सकता है क्या बताओ हमें कोई धरम हो बताओ हमें अगर कैंसर का इलाज कर दे आज हमारे प्रदेश में सबसे ज़्यादा कैंसर हार्ट और ये बीमारियां है लोगों को दवाई नहीं मिल लई है हमें डॉक्टर राय B.H.U. के कहके गए कि जितना कुछ हो पहले होता था आज वहां भी नहीं है इस्पताल में इलाज कोई दवाई का इंतिजाम नहीं कहीं पर और आपके सरकारी विवस्ता सब चौपट हो गई बताओ कोई विवस्ता चल ले हो इलाज की गरीब को खेंच लाज मिलना हो और फिर बैंकों में ऐसी चोरी हुई है ड़केती के आज तक चोर नहीं पकड़े गए बताओ बैंकों की ड़केती वाले चोर पकड़े गए कोई अरे वो तो कागस से पैसा निकाल ले गए वो तो नहीं पकड़े जाएंगे जो एटियम तक छीन ले गए वो तक नहीं पकड़े गए बताओ एटियम बाले पकड़े गए क्या एटियम तक उठा ले गए लोग तो सरकार आकर कर क्या रही है और हम तो कह रहे हैं अभी तो दो साल हैं अभी तो हमारा काम बहुत बाकी है बहुत बाकी है भी काम इसलिए अगर आप चाहते हो प्रदेश में अच्छे एक्सप्रेस बे बने अच्छी सड़के बने अच्छे हस्पताल बने अच्छे स्टेडियम बने और बच्चों को कम से कम लैप टॉप मिले ये बनारस के लोग और जतने नौजमान यह बैठे हैं बताओ हमारी सरकार के देवे लैप टॉप चलना है की नहीं चलना है और आज भी नेताजी और हमारी तस्वीर नहीं हटी होगी उसमें तो आपका लैप्टॉप अभी भी चलना है और बीजेपी का सोचाले चलना है कि नहीं चलना है बताओ आप आप सोचाले चाहते हैं कि लैप्टॉप चाहते हैं आपको करना है वो सोचाले की तरफ ले जा रहे हैं बताओ और हम आपको लैप टॉप दे के कहीं और ले जा रहे है तो सोचो क्या फर्क है ये छिप जाते हैं कभी कभी कुण चीजों के पीछे ये जो जेम में पुडिया लेकर के घुमते हैं उससे बचाना ये जो पुडिया है उससे बचाना इसलिए बहुत सी आजादियों को खत्रा है हम और आप कुछ बोल नहीं सकते हैं उसका खत्रा है मैंने उस दिन कहा कि ये धारा 144 लगाए हो आप हमने कहा जैसे तुमारी सरकार है और जैसी तुमारी बाते हैं उतनी कमजोर धारा 144 है मैं यहां से लगीमपूर तक गया हर जगे तोड़ते चले गए धारा 146 और लगीमपूर से वापिस आगए धारा तोड़ते तोड़ते बताओ कहा थी पुलिस आपकी अभी एक सिपाई से मैंने बात की थोड़ा उम्रदार था मैंने कह यह बताओ वो तो तुमारी जनम की सैटिफेट के बारे मैं नहीं जानना चाहता तुमने तो अपना जनम का सैटिफेट जुगार करके बनवा लिया होगा लेकिन यह बताओ अगर तुमारे मावाप का बर्थ साटिफेट और बर्थ प्लेस पूछेंगे तब क्या जवाब दोगी तो यह जो लाठी चला रहे हैं इन्हें भी नहीं नहीं पता की क्या खत्रा इनके साथ होने वाला है जिस से मैंने बता दोगे लाठी वालों को की सुनो तुमारे भी माता पिता जी के काड़ मांगे जाएंगे उस दिन के बाद वो लाठी नहीं चलाएंगे यह गाओं पे रहने वाले लोग बताओ आप गाओं में है घर किसी का नहीं है सबका घर है बताओ बनारस में घर होगा उसकी तो रिस्ट्री होगी लेकिन गाओं में जो घर है उसके कागज कहा है बताओ तुम है कागज कहीं के नहीं है बताओ यह तो पत्तिकार साथी कह रहे हैं इंपे भी कागज नहीं है इसलिए अपना ध्यान मत अटाईए फॉमी नहीं भरेंगे तो कैसे निकालोगे हमें आप और फिर अगर ये बात है कि आपने आरशन खतम करने का काम किया और कहा कि क्योंकि एंग्लो इंडियन इतने हैं देश में आवादी में आपने एंग्लो इंडियन का जो रिज़रेशन होता वो खतम कर दिया तो बताओ हमें हो आपको कब गिनोगे पहले कांगरेश ने नहीं गिना अब ये नहीं गिनना चाहते हम गिनवाना चाहते हैं कि हमें गिन लोगी हम कितने हैं समाज में बताओ हमारे नौजमान मौरिया जी गिनवाना चाहते हो समाज में कितने हो के नहीं गिनवाना चाहते हो क्योंकि आप तो यादव से ज्यादा हो होना के नहीं हो यादव से ज्यादा अरे देखो हमारा मौरेश साथी कह रहा हम यादव से ज्यादा हैं गिनती तो क्यों नहीं गिन रहे हो आप हमारे कुर्मी वाई हमसे जाता है गिनो समाज में क्यों नहीं गिनने हैं आप हाँ उनको तो ज़रूर गिनना है स्टी एसी हमारे ये बैटे इन्जिन सरोजी हम तो कह रहें कि हम सब को गिन लो ये जो आ रहा है चाहे नर्सी ओ चाहे न्पियार ये हर गरीब के खिलाफ है हर गरीब के खिलाफ है हर माइनोर्टी के खिलाफ है हर मुस्लिम के खिलाफ है इसलिए जो जमीन पे नहीं दिखा पाए जो क्यूटों नहीं मना पाए जो गंगा नहीं साफ कर पाए वैसे हमें लगता है गंगा मैया में कुस तो है ताकत कुस तो है गंगा मैया में देखो जो गंगा मैया को धोगा देगा वो बचेगा नहीं वो आपने देखा क्या नहीं देखा बताओ इसलिए जो गंगा मैया को नहीं साफ कर पाई कोई गंगा मैया को साफ करेगा तो वो समाजवादी लोग होंगे जो साफ करके दिखा देंगे और लगनों में करके दिखाया है ये 900 मीटर जुड़ जाती तो देश की पहली नदी होती जो शेहरों में साफ सुदी बेहती यही गंगे एक्शन प्लान वन था यही आज कर रहे हैं तो बताओ समाजवादी पार्टी का मॉडल क्यों नहीं अपना रहे हैं वही मॉडल से नदियां साफ हो सकती है इसे बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ अपने चाहस संग के नौजमानों को और जिनों ने जिताया उनको ज़्यादा बधाई हो धन्यवाद और यहां आए हैं मुझे खुशी है नए वर्स पे नई चीज़ें होंगी और जिनके साथ अन्याय किया है सरकार ने हम समाजवादी लोग उन परिवानों के साथ हैं उनकी मदद करेंगे और जिन लोगों ने अन्याय किया है यह सरकार जाच करे हम चाहते हैं कि जाच हो ऐसे अधिकारियों के खिलाफ कारवाई हो और अगर यह कारवाई नहीं करती है तो वो वीडियो वो सीसी टीवी फोटेज सब कुछ हैविलेबल है जब समाजबादी सरकार बनेगी ऐसे दो सी अधिकारियों के खिलाफ कारवाई करने का खाम करेंगे और फिर यह बताओ बुलंच शेर में पुलिस के अधिकारी को किसने मारा वो पूरी सीसी टीवी और वीडियो एविलेबल है पताओ सरकार ने एक को भी पकी तो दो हजार साथ की दुबारा जाच होगी के आखिर कार क्या क्या जलाया गया है जब हमारे याँ तोटी ढून सकते हो तो समय लेना समय बदलता है समय का फेरी ऐसा है कभी अच्छे दिन कभी खराब दिन और तब तक जाँ चली जब तक चिलम ना निकली बहुत धने बाद सभी नौजवान साथी अपने जगापर बैठे रहेंगे सभी और तक चली चली यवान साथी जब है